शंकर, सच्चिव श्री सेतु रमन, आज ही इसी मंच पर पुरस्क्रित हुए स्वामी तेजो मयानंद जी, श्रिया मिताब बच्चन जी, श्री सेम पेट्रोदा जी, और इस गरिमा मैं समारहु में उपस्थेत, मेरे बहुती सने ही भाईयों और बेहनों। सबसे पहले तो मैं स्वामी जैंद्र सरस्वती जी के श्री चरणों में अपना प्रणाम निवेदन करती हूँ। और उसके बाद जूरी के उन सदस्यों के पती करतगिता ग्यापित करती हूँ। जिन्होंने स्वामी चंद्रशेखर सरस्वती नैश्रल एमिनेंस अवार्ड के लिए मुझे चुना। मित्रो राजनती क्षेत्र में पुरसकार तो अनेक मिले हैं। लेकिन आज का ये पुरसकार स्वामी जी पुरसकार नहीं मेरे लिए आशिरवाद है। साक्षात परमाचारे जी का आशिरवाद, साक्षात शंकर का आशिरवाद। इसलिए पुरसकार मिलने पर प्रसन्यता होती है। पर आज अपने आपको धन्य महसूस कर रही हूँ, यह आशिरवाद प्राप्त करके मैं धन्य हुई, लेकिन इस पुरसकार के साथ, आशिरवाद के साथ, बहुत महती जिम्मेदारी भी चली आई है, क्योंकि जब साइटेशन पढ़ी जा रही थी, तो जिन गुणों का वाच किया जा रहा था, यह जिम्मेदारी है कि जीवन भर उन गुणों पर खरी उतरूं, और उसमें से एक भी चीज ऐसी न लगे, कि जो कही गई थी, लेकिन असत्य निकली, साइटेशन का वाचन संस्कृत में हुआ, शंकर जी, संस्कृत के प्रति आपकी निष्ठा और अनुराग देखकर मेरा मन बहुत प्रफुलित हुआ है, क्योंकि शायद कम लोगों को यहां यह मालूम हो, कि संस्कृत विश्वकी सबसे विज्ञानिक भाशा है, सेंपेट्रोदा यहां बैचे हैं, वो साक्षी होंगे इस वाद के, कि जब दुनिया में टॉकिंग कम्प्यूटर बनाने की बात चली, तो प्रश्ण उठा कि कौन सी भाशा उसके लिए चुनी जाए, क्योंकि कम्प्यूटर का अपना कोई विवेक नहीं होता, जो आप बोलते हैं, वही वो लिखता है, और जो लिखा जाता, दिया जाता है, उसी को वो पढ़ता है, इसलिए भाशा व्याकरण की दृष्टी से भी वेज्ञानिक होनी चाहिए, और धनी की दृष्टी से भी, जो बोला जाए, वही वो पढ़े, आज गर्व से माथा उंचा करके कह सकती हूँ, कि विश्व की तमाम भाशाओं की समिक्षा करने के बाद, जिस भाशा को सर्वता उप्युक्त पाया गया कंप्यूटर के लिए, वो संस्कृत है, क्योंकि जैसे अंग्रेजी में, एन ओ नो भी नो है, और के अन ओ डबल्यू भी नो है, अब अगर आप कंप्यूटर को बोलें, I know this, वो तो लिखेगा, I know, know this, कोई अर्थी नहीं निकलेगा उसका, कहीं T साइलेंट हो जाता है, तो कहीं E साइलेंट हो जाता है, बोलते हैं, लिखते हैं, entrepreneur, बोलते हैं, entrepreneur, वो विवेख हीं कंप्यूटर कैसे देखेगा इसको, लेकिन संस्कृत में जो बोला जाता है, वही लिखा जाता है, यहां तक कि छोटी E और छोटे U की मात्रा की धनिया भी अलग है, इती, यदि आपने छोटा बोला तो इती, लेकिन दही, बड़ी की मात्रा बोला तो दही, तो जो बोलेंगे वो लिखेगा, जो लिखेगा वो ही पढ़ेगा, लेकिन केबल धनी की बात नहीं, मैं संस्कृत की विज्ञानिक्ता के दो उदारण आपको देना चाहूंगी, संस्कृत में शब्दों का इतना अपार भंडार है मित्रों, कि रचनाकार अपने व्यक्तित्व के अनुसार उसको चुन सकता है, एक प्रसंग है रामायन का, कि जिस समय भगवान फ्रीराम लंकेश पर विज़े प्राप्त करने के लिए लंका जाते हैं, तो भगवान शंकर की आराधना करते हैं, वो स्तुति जिसमें करते हैं, वो रामचरित मानस में रुद्राष्टकम के नाम से समाविष्ट किया गया है। रुद्राष्ट्रकम के शब्द हैं नमामी शमी शान निर्वान रूपम विभुम व्यापकम ब्रह्म वेदस्व रूपम निजम निर्गुणम निर्विकल्पम निरीहम चिदाकाश माकाश वासम भजें लेकिन उसी समय श्री राम पर विजय प्राप्त करने के लिए रावन अरंने विए आरादना की इस तुती की थी और उसने अपना संधिरी स्वें स्वें रचा था जो श्यू तंडव स्टोत्र के नाम से प्रसिद्ध है छबर्द मद्धमन निनादवद्धमरवयम चकारचंद तांदवं तनो तुरेशिवेशिदम धगत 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 जवल ललाट पट पावके किशोरचंद रुशेखरे रतिप्रतिक्षाम ममा धराधरेंद्र नंदिनी विलास बंदु बंधूरा सुर्दिगंत संतित प्रमुद मानमानस यहां बैठे किसी एक पहांच वर्ष के बालक के सामने यदि मैं केवल ये दो श्लोक रख दूँ और ये कहूं कि बच्चा ये बताओ इसमें से कौन सा रामण ने रचा होगा और कौन सा राम ने पढ़ा होगा तो बिना कुछ जाने वो कहेगा कि डमट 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 ये रामण का श्लोक होगा क्योंकि शब्द उसके व्यक्तितों से मेल खाते हैं और नमामी शमीशान निर्वान रूपम राम ने कहा होगा ये है संस्कृत की विज्ञानिकता एक और उधारण देती हूं आप हैरान हो जाएंगे संस्कृत के एक रचनाकार हैं दंडी उनका एक नाटक है दशकुमार चरितम जिसमें दस राजकुमारों की कथा है अलग-अलग उसमें एक कथा आती है राजकुमार विश्वत की प्रसंग है कि वो आखेट के लिए शिकार करने के लिए जंगल में जाता है एक तीर आकर उ प्रसंग के घटने के बाद कथा अनेक पन्नों में चलती है कितने ही समाध विश्रत बोलता है लेकिन दंडी ने पूरे समवादवों में कहीं भी ओश्ठांग का प्रयोग विश्रत से नहीं करवाया है ओश्ठांग क्या है बूरा अलफ़ाबेट हिंदी का जो पवरग है वह ऊष्ठांग है प-फंवर्ण अ होट मिला कर बोले जा सकते हैं अगर दोनों होट में से एक होट नहीं है नगीन भू नीं बोल सकते बडर भू नीं बोल सकते इस तो आगर उसका एंग होट कट तो उसने पवर्ग का उच्छारण कैसे किया ये कोई भी प्रश्ण कर सकता था रचनाकार से इसलिए अनेक सम्वादों में कहीं भी ओष्ठांग का प्रयोग नहीं है यह संस्क्रित की विज्ञानिकता लेकिन लोग आजकल कहते हैं कि संस्क्रित तो बोलचाल की भाषा नहीं बन सकते हैं संस्क्रित कभी जनभाषा नहीं रही शादिस से बड़ी अज्यानता की बात कोई दूसरी नहीं हो सकती संस्क्रित जनभाषा रही है छोटे लोग अनपढ़ लोग बिना विद्याले में गए लोग संस्क्रित बोलते रहे हैं राजा भोज के काल में एक प्रसंग आता है कि राजा भोज एक बार अपने प्रजा का हालचाल जानने के लिए जंगल से जा रहे थे सामने से एक लकड़ारा आ रहा था उसने लकड़िया काट कर अपने सिर पर रखी हुई थी पसीनों पसीन था राजा ने लकड़ारे को देखा तो तब संस्कृत में ही बाचीत होती थी संस्कृती जनभाशा थी तो राजा ने लकड़ारे से कहा किमते भारम बाधती क्या ये भार तुमें कर्ष्ट पहुंचा रहा है लेकिन बाध शब्द जो है मित्रो वो धातू है जो परस्माई पदी नहीं चलती आत्मने पदी चलती है संस्कृत में दो तरह की धातू में हैं परस्माई पदी चलती है बाधती बाधता बाधनती और आत्मने पदी चलती है बाधते बाधते बाधनते बाध शब्द जो है वो आत्मने पदी में है तो लकड़ारा जवाब क्या देता है भारम न बाधती राजन यथा बाधती ब कश्ट दे रहा हैं क्योंकि बाधती शब्द का अशुध्युचारण आप ने किया ये शब्द बाधते वोना चाहिए भारण निवाधती राजन यता बाधती बाधते तो कौन कहता ये जन भाषा नहीं रही ये जन भाषा रही है लेकिन आज मैं शंकर जी से कहना चाहूं कि आपकी साउथ इंडिया एजुकेशन सोसाइटी पर एक जिम्मेदारी आई है क्योंकि आज संस्कृत केवल कर्म कांड की भाषा बन कर रहे गई कल जब विश्व के लोग आएंगे और कहेंगे कि कम्पूटर के लिए हमें संस्कृत के विद्वान दो हम टॉकिंग कंपूटर बनाना चाहते हैं तो एक विडंबना ख़ड़ी होगी कि जिसे संस्कृत आती है उसे कंपूटर नहीं आता और जिसे कंप्यूटर आता है उसे संस्कृत नहीं आती इसलिए केवल साइटेशन संस्कृत में पढ़कर अपने करतवी की इतिश्री मत कर लीजिए साउथ इंडिया एजुकेशन सोसाइटी का ये फर्ज बनता है ये करतव बनता है कि वो ऐसे लोग पैदा करे जो संस्कृत और कंप्यूटर दोनों के परम विद्वान बने और उस समय जब हमारे सामने ये बोध आतर के खड़ा हो ये विशे आतर के खड़ा हो कि टॉकिंग कंप्यूटर के लिए संस्कृत के विद्वान चाहिए तो साउथ इंग्या एजुकेशन सुसाइटी कहें ये लीजिए हम देते हैं जो संस्कृत के भी ज्याता है और कंप्यूटर के भी ज्याता है क्योंकि अथा भंदार भरा पड़ा है हमारे ज्यान का हमारे शास्त्र हमारे उपनिशब हमारे ग्रंथ और उन ग्रंथों की सोच लोगों तक पहुंची नहीं संस्कृत जानने वाले की सोच है संस्कृत बोलने वाला पूरी प्रिथ्वी को परिवार मानता है और अंग्रेजी बोलने वाला विश्व को बाजार मानता है हो है और यह सोच का अंतर है क्योंकि परिवार में प्यार होता है मिट्रों बाजार में व्यापार होता है केवल व्यापार शुद्ध व्यापार के लिकिर यह कौन बताएगा लोगों को कि भारतिय संस्कृती में पूरी प्रित्वी को पूरी वसुदा को कुतुंब मानने की भावना है। हम तो सर्वकी बात करते हैं सर्वे शंतु निरा मया। सर्वे भज्रान पस्चंतु मा कर्षिद्जुद्वा कुवेट। सर्वके कल्यान की कामना किसने की है? लोग अपनी अपनी बाद करते हैं लेकिन ये है वो भारतिय संस्कुति जो सरवके कल जान की कामला करती है इसलिए बहुत ज्यादा आवश्चक है कि ये ज्ञान जो छिपा पड़ा है पुस्तकों में केवल इस कारण नहीं पहुच पारा कि ऐसी भाशा में है जो भाशा मृत स्प्राय होती जा रही है जो भाशा केवल मंत्रोचार की भाशा बन गई है कि विवहा पध्धती करानी है जन्ममरण कराना है तो पंडित जी को बुला लो वो भी अपना आधा आशुद्ध और आधा शुद्ध बोलके चले जाते हैं क्योंकि उनको भी को टोकने वाला नह उनको भी कोई कहने वाला नहीं कि आप क्या कर रहे हैं इसलिए साउथ इंडिया एजुकेशन सोसाइटी पर ये जिम्मेदारी आईए आप इस काम को करें और मैंने अभी जब आप बैठे थे तो मैंने आपसे कहा था कि जो ढाइलाग का पुरसकार आपने मुझे दिया है म मैं आपको वापिस करती हूँ आप इसी पुन्यकारे में आप उसका इस्तेमाल करें और ये काम आप जरूर करेंगे मुझे लगता है तभी मेरा यहां आना सार्थक होगा बहुत-बहुत धन्यवाद